अनिरुद्ध और आदित्य कपूर तो ऐसे लड़ रहे हो मानो jhanak ने आकर इन्हें अपने दिल की बात बता दी है। अरे पहले ये तो जान लो कि jhanak के दिल में कौन है। अनिरुद्ध से क्या jhanak आज भी प्यार करती है? क्या आज भी वो अपने अतीत के इस रिश्ते को निभाना चाहती है? क्या आज भी वो जो मजाक की शादी है उस शादी में बंद कर रहना चाहती है jhanak? और क्या अनिरुद्ध और अर्शी के बीच में आना चाहती है jhanak? एक बार अनिरुद्ध तुम इस बात को तो जान लो, एक बार अनिरुद्ध तुम jhanak के दिल में झांक कर इस सच्चाई को तो जान लो। लेकिन तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, तुमने अपना फैसला सुना दिया, वो भी आदित्य कपूर के सामने। और रही बात अनिरुद्ध, आदित्य कपूर भी तो सही बोल रहे हैं, क्योंकि तुम ना jhanak की जिंदगी के सबसे मुश्किल सफर में उसके साथ ही नहीं खड़े थे। जब jhanak को तुम्हारी सबसे ज्यादा जरूरत थी तो तुम अनिरुद्ध jhanak के साथ नहीं बल्कि अर्शी के साथ थे। उस अर्शी के साथ जिसके कारण jhanak की जिंदगी बर्बाद हुई है, उस अर्शी के साथ जिसके कारण jhanak इतने दूर तुमसे यहाँ पे अपनी ज़िंदगी को दर बदर भटकते हुए एक नए राह में ढूंढने को, अपने ज़िंदगी को एक नई मंजिल देने आई है। उस अर्शी के साथ जिसकी माँ सृष्टि ने पल पल jhanak को इस दुनिया से अलविदा कहने पर, मारने पर मजबूर किया है। उस अर्शी के साथ जिसकी माँ सृष्टि के कारण आज jhanak के पास उसकी माँ नहीं है। तो फिर भला jhanak के और अनिरुद्ध के बीच में सब कुछ कैसे ठीक हो सकता है? अनिरुद्ध तुम ही सोचो कि आखिरकार क्या jhanak आज भी तुमसे प्यार करेगी? इतना सब कुछ जो तुम कर रहे हो उसके बाद भी क्या तुमसे वो रिश्ता निभाएगी? अरे कतई नहीं। यदि वो रिश्ता निभा रही होगी तो बेशक ही एक बात कहा जा सकता है कि प्यार में वो बेवकूफ़ हो गई होगी और बेवकूफ़ी के चलते ही उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होगा। लेकिन अभी वक्त पलट चुका है, अभी jhanak बदल चुकी है। jhanak को सारी चीज़ें समझ आ रही हैं कि अब दुनियादारी, जिंदगानी कैसे बिताई जाती है, कैसे अपने रिश्ते से डील किया जाता है, और थोड़ा सा प्रैक्टिकल तो बनना ही पड़ता है। दिल के इरादों से हमेशा बेवकूफ़ बन के हमेशा रिश्ता नहीं निभाया जाता है, कभी तो दिमाग का असर, दिमाग का यूज किया जाता है। क्योंकि ऐसा इसलिए कहा जा रहा है jhanak के लिए ना, क्योंकि jhanak को अब पता चल गया कि उसके साथ क्या क्या रोड़े हो रहे हैं, उसके जिंदगी में क्या क्या कठिनाई आई है। और तब उसके साथ कौन खड़ा था? तब उसके साथ खड़े थे रुद्र प्रताप सिंह हमारे गुरुजी और आदित्य कपूर साहब। और तब अनिरुद्ध तुम jhanak के साथ नहीं खड़े थे, तो फिर भला तुमने कैसे सोच लिया कि अनिरुद्ध तुम्हारे पास jhanak वापस लौट कर आएगी? नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं, जहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब ना अनिरुद्ध और jhanak के बीच में फिर से प्यार का मोड़ आएगा। लेकिन ये जो प्यार का मोड़ होगा ना, इसमें नफरत की दीवारें प्यार की दीवारों से ज़्यादा ऊंचाई वाली होंगी, क्योंकि इनके बीच में नफरत की दीवारें इसलिए आएंगी क्योंकि अनिरुद्ध ना अब अर्शी के साथ आया, जो लम्हा jhanak कभी देखना नहीं चाहती थी। हाँ, वो अलग बात है कि jhanak ने अपने दिल की बात कभी नहीं कही कि वो अनिरुद्ध सर से प्यार करती है, लेकिन अनिरुद्ध को तो jhanak की दिल की सारी बातें पता है। लेकिन उसके बाद भी अनिरुद्ध तुम जिंदगी भर क्या करते रहे? अर्शी के साथ अपनी दोस्ती निभाते रहे, जिम्मेदारी के बोझ तले तुम दब कर डर कर रहने लगे। तुम्हें पता था कि तुम्हारे दिल में क्या है, तुम jhanak से प्यार करते हो, लेकिन उसके बावजूद भी तुम अर्शी के साथ शादी की रस्मों को निभाने के लिए तैयार हो गए। तो अनिरुद्ध तुम तो दोगले हुए ना।
अनिरुद्ध तुम तो एक नंबर के डरपोक हुए ना, तो ऐसे डरपोक और ऐसे दोगले आदमी से प्यार करने की हिम्मत एक लड़की कहाँ से जुटा पाएगी। और रही बात आदित्य कपूर की, तो आदित्य कपूर ना अनिरुद्ध के साथ देखा जाए तो कंपैरिजन में बहुत अलग है। आदित्य कपूर jhanak को प्यार करता है, ये बात वो जानता है, इसीलिए वो jhanak का सपोर्ट कर रहा है। jhanak के सबसे मुश्किल वक्त में आदित्य कपूर ही खड़ा था। आदित्य कपूर ने अपनी शूटिंग छोड़ दी थी, अपने सारे इंपॉर्टेंट काम छोड़कर उसने jhanak का सपोर्ट किया था। यानी कुल मिलाकर ये कहना गलत होगा, ये यही कहना नहीं गलत होगा और यही समझना होगा अनिरुद्ध और आदित्य कपूर के बीच में कि प्रायोरिटी बेस, कि भाई तुम समझो कि तुम यदि अपनी ज़िंदगी में सबसे ऊंचे पायदान पर किसी रखते हो, यदि तुम सबसे ज़्यादा किसी को प्यार करते हो, तुम्हारे दिल में किसी के लिए सबसे ज़्यादा किसी के लिए अहमियत है, तो तुम उसे अपने लिस्ट पे, प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे ऊपर रखोगे, ना कि अर्शी के बाद, सृष्टि के बाद, माँ बाप के बाद, अप्पू दी के बाद, दुनिया भर के काम धंधों के बाद, अपने बिजनेस के बाद, ना कि jhanak के अकॉर्डिंग अपने कन्वीनियंस को देखकर। क्योंकि अनिरुद्ध तुम्हें पता है कि तुम ना कुछ भी करके ना jhanak को अब वापस अपना नहीं बना सकते हो, क्योंकि तुम अर्शी के साथ रिश्ते में आगे बढ़ रहे हो और आगे बढ़ने का तुम्हारे अंदर जज्बा भी है, या फिर यूँ कहें कि तुम बेवकूफ़ी कर रहे हो, मजबूरी कर रहे हो, लेकिन तुम काम तो कर रहे हो ना भाई। देखो, चोरी कैसे भी हालतों में की जाए, मजबूरी में की जाए, शौक के लिए की जाए, चोरी चोरी कहलाती है। और अनिरुद्ध तुम यहाँ पे धोखा ही कर रहे हो, धोखा धोखा ही होता है। यदि तुम jhanak से बिना बताए प्यार को, बिना बताए इजहार किए अपना रिश्ते को आगे बढ़ा रहे हो, या मजबूरी में रिश्ते को आगे बढ़ा रहे हो अर्शी के साथ, तो भी तुम ना jhanak के साथ धोखा ही कर रहे हो, क्योंकि धोखा धोखा ही होता है। धोखे को डिस्क्राइब नहीं किया जाता, अलग अलग तरीके से नहीं बताया जाता। और ये बात अनिरुद्ध तुम्हें पता है, लेकिन फिर भी तुम ना jhanak को वापस अपनी जिंदगी में लाना चाह रहे हो। अरे क्या सोचकर अपनी जिंदगी में jhanak को वापस लेकर आओगे अनिरुद्ध? क्या बोलोगे अर्शी से? अरे jhanak से क्या बोलोगे कि तुम्हारी और अर्शी की सुहाग रात की रस्में मनाई जा रही थी घर में, उसे छोड़कर उस वक्त में तुमसे अर्शी ने सवाल किया था, और तुम अर्शी से क्या बोलोगे कि मैं तुमसे शादी करने के लिए रेडी था, मैं तुम्हें यहाँ पर शो जिताने के लिए आया था, उसके बाद लेकिन मुझे jhanak दिखी तो jhanak के लिए मेरे प्यार में, मेरे दिल में जो कोने में प्यार पड़ा हुआ था वो प्यार अब वापस पूरे दिल में फैल रहा है। वाह भाई अनिरुद्ध वाह। अनिरुद्ध तुम फंस चुके हो, तुम ना दो नाव पर सवार हो, और तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम किसी एक नाव पर अच्छे से सवार हो जाओ और एक नाव को पूरी तरीके से त्याग दो, वरना दो नावों के बीच में पैर फंसा और तुम नैया नदी में डूबे तो बेशक ही तुम्हारी तो मौत होनी है, तुम्हारा तो काम तमाम होना है, लेकिन दो नैया में से किसी एक नैया का ना सफ़र भी खराब हो सकता है, क्योंकि तुम्हारे साथ एक नैया का सफ़र जुड़ा जो हुआ है, क्योंकि तुम्हारे साथ jhanak या अर्शी किसी ना किसी की ज़िंदगी बर्बाद ज़रूर होगी, लेकिन इसके चलते हुए तुम अपनी ज़िंदगी को भी बर्बाद कर रहे हो, और या फिर यूँ कहें कि तुम दो ज़िंदगियों के साथ खेल रहे हो, इससे अच्छा होगा कि तुम अपनी ज़िंदगी के साथ खेलो। इसीलिए आदित्य कपूर ना ये बात बोल देते हैं अनिरुद्ध को कि अनिरुद्ध थोड़ा सा संभल जाओ भाई दोस्त, मैं ये नहीं बोलता कि तुम मेरे दुश्मन हो, लेकिन अभी तुम मुंबई में हो तो थोड़ा सा लिहाज से बात कर लो, और मैं तुम्हें जो बता रहा हूँ सुन लो।
हालांकि jhanak अभी यहाँ पे अकेले आई थी, ये बात मुझे पता, पता चला। यदि तुम उसके साथ अपने कोई भी रिश्ते को निभा रहे होते, यदि वो तुम्हें पसंद करती तो वो यहाँ अकेले नहीं आती, तुम्हारे साथ आती। या फिर हो सकता है कि वो यहाँ आती ही नहीं क्योंकि उसे यहाँ आने की नौबत ही नहीं पड़ती, लेकिन तुम्हारे ही कारण शायद वो यहाँ आई है, तुमसे दूर जाने के लिए वो यहाँ आई है, और फिर तुम उसके करीब आ गए तो उसके दिल पे क्या बीतेगी। इसीलिए शायद आज डांस के परफॉर्मेंस में भी वो थोड़ी थोड़ी रूखी सी टूटी हुई सी नज़र आ रही थी। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि jhanak अपनी हिम्मत हार चुकी है। jhanak के साथ अभी हादसा हुआ है, jhanak को जहर दिया गया है, लेकिन उसे ड्रग्स का नाम दिया गया, लेकिन इन सब के बावजूद भी ना jhanak को इस शो में फिर से वापसी कराने वाला आदित्य कपूर ही होगा, क्योंकि आदित्य कपूर ही वो इंसान है जो jhanak को ना शो में वापस लेकर आएगा, jhanak को सपना पूरा करने के लिए jhanak के सफ़र में उसका साथ देगा। लेकिन अनिरुद्ध, तुम यहाँ पे चुपचाप तमाशा देखते रह जाओगे। अर्शी को सपोर्ट करने आए हो तो वही काम करो, बेफालतू का ये jhanak के झमेले में कहाँ पड़ो। कहीं ऐसा ना हो जाए कि तुम jhanak के झमेले में पड़ो और jhanak ने भी तुम्हें लात मार दिया और अर्शी तो ऐसे ही तेवर चढ़ा के आई है और अर्शी ने तुम्हें ऐसे ही लात मार दिया। तो सोचो तुम्हारे साथ कुछ भी हो सकता है। यानी कुल मिलाकर दोस्तों आने वाले एपिसोड में जब तक jhanak अपने दिल की बात नहीं बताती तब तक अनिरुद्ध और आदित्य का कोई भी फैसला किसी के सर आंखों पर नहीं रखा जाएगा। जब तक jhanak के दिल के अंदर क्या है, वो किसको पसंद करती है, किसके साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाना चाहती है, वो जब तक ये दोनों जान लेते हैं तो इनके बीच की बहस ना व्यर्थ ही जाने वाली है। तो दोस्तों ये थी आज आपकी पसंदीदा शो jhanak से जुड़ी एक बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को बेशक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों आपके अपने YouTube channel Times of Media को, ताकि आप ना अपने सारे पसंदीदा शो से जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं वेणु कुमार जल्द ही आपके ही अपने पसंदीदा शो यानी कि jhanak से ही जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर जल्द ही आपके सामने हाजिर हूँगा। तब तक आप मुझे अलविदा दें और देखते रहें jhanak को स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर, और साथ ही साथ देखते रहें इसके सारे अपडेट Times Of Media पर। कमेंट के जरिए अपना सुझाव ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि jhanak के दिल में कौन है, आदित्य कपूर है या अनिरुद्ध है। इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा दोस्तों, मुझे आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। मैं जल्दी मिलूंगा आपके साथ अगली रिपोर्ट में, तब तक अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर, और स्क्रीन पर मौजूद इन वीडियोस को भी ज़रूर देखें।